लोकसभा चुनाव से ठीक पहले केंद्र की मोदी सरकार ने बिहार के जननायक पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर को मरणोपरांत देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित करने की घोषणा की है। क्या इस घोषणा के बाद बिहार की राजनीति में बदलाव आएगा? क्योंकि बिहार के मुखिया नीतीश कुमार ने भी ट्वीट करके देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इसके लिए धन्यवाद किया है। बातचीत करने के लिए हमारे साथ कुछ वरिष्ठ पत्रकार हैं, एक एक करके हम चर्चा करेंगे। पहले हम पूछना चाहेंगे कि क्या यह कदम बिहार की राजनीति में कोई बदलाव लाएगा क्या?
निसंदेह ये बदलाव का संकेत भी है और बिहार में जो पिछले दिनों जो जातिगत जनगणना हुई है उसमें पिछड़ा को एक मुख्य मुद्दा के रूप में रख करके इसको किया गया है जनगणना को। और कर्पूरी ठाकुर भी पिछड़ा वर्ग से आते थे और बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री होने के साथ ये जननायक हैं जिनके नाम से भी आपने संबोधित किया कि जननायक के रूप में उन्हें जाना जाता है। तो ये उनके कद को इस, इससे ही जाना जा सकता है कि कितना बड़ा कद था और काफ़ी देर हुआ, हालांकि इस निर्णय को लेने में काफ़ी देर हुआ। इसके पहले भी कई सरकारें बीती गई और अभी वर्तमान में भी मोदी सरकार है, तो इसके द्वारा ये जो कदम उठाया गया है तो इससे और बिहार की राजनीति ही नहीं बल्कि पूरे देश की राजनीति में एक बड़ा अंतर आने की संभावना है।
क्या लगता है मास्टर स्ट्रोक है ये मोदी सरकार का चौबीस के चुनाव को लेकर?
मतलब अब हम ऐसे तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन हाँ पार्टी के स्तर से अगर देखा जाए तो bjp की तरफ से ये एक बड़ा कदम है और बिहार की राजनीति को देखते हुए खास करके जो बिहार, बंगाल और कुछ राज्यों में जहां पर कि bjp को एक टसन की संभावना दिख रही है, तो वैसे में कर्पूरी ठाकुर जैसे जननायक को भारत रत्न से नवाजा जाना एक हो सकता है कि ये एक संजीवनी का भी काम करे, बिहार में bjp को एक बड़ी मजबूती भी प्रदान कर सकती है।
राजनीति में ना कोई किसी का माना दुश्मन होता है ना दोस्त होता है। राजनीति में सब चीज संभव है, लेकिन जिस तरह से bjp ने, bjp कहें या केंद्र सरकार एनडीए गठबंधन ने जिस तरह से यहाँ पर जननायक, बिहार के जननायक थे, कई बार मुख्यमंत्री रहे और उन्होंने पीड़ितों, दलितों, शोषितों के लिए काफ़ी काम किया था। आज भी लोग इसलिए उन्हें जननायक कहते हैं। और पर्सनली हमारा परिवार कर्पूरी ठाकुर से लगाव रहा है, जुड़ाव रहा है, क्योंकि हमारे दादाजी स्वर्गीय गुणेश्वर प्रसाद सिंह कर्पूरी जी के मंत्रिमंडल में बिहार के शिक्षा मंत्री हुआ करते थे। तो उनसे जब बात होती थी तो वो बताते थे कि कितने सहज, कितने सरल और कितने आम लोगों के प्रति वो आ, लगाव रखते थे। तो वो जननायक थे और जिस तरह से बिहार का ही राजनीति नहीं इससे प्रभावित होगा, जिस तरह से एक पिछड़े को भारत रत्न दिया गया है, यह bjp और एनडीए गठबंधन के लिए पूरे देश में, अभी हमारे साथी थे रवि जी ने सची बोला है कि गठबंधन लगातार मास्टर स्ट्रोक खेल रहे हैं, bjp bjp सरकार खेल रही है। अभी राममय हुआ देश, उसके बाद बिहार के लिए एक बड़ा सौगात जननायक को मिला है भारत रत्न। तो bjp यहाँ पर फायदे में जाती दिख रही है, एनडीए गठबंधन फायदे में जाते दिख रहा है।
फायदा होगा। अच्छा, हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार मिलिंद गुंजन जी हैं, इनसे भी हम बातचीत करेंगे। अच्छा, क्या लगता है कि मोदी जी के बिहार दौरे का भी डेट फाइनल हो गया और उसी दिन जननायक कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न देने की भी घोषणा की गई, क्या लगता है ये दोनों कितना आपस में रिलेट कर रहे हैं?
देखिए शिवम जी, बहुत बड़ा अंतर पैदा करेगा और ये जो डिसीजन हुआ है नरेंद्र मोदी सरकार का, ये अति पिछड़ों और ओबीसी के लिए एक बड़ा मास्टर स्ट्रोक जिसकी आप चर्चा कर रहे थे वो खेला है अपनी तरफ से और श्रेय लेकर के गई मोदी सरकार। मांग बहुत पहले से रही है, लालू यादव भी मांग करते रहे, नीतीश कुमार ने भी मांग की, लेकिन आखिर उस मांग पर किसने इस मांग को मान लिया, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और टाइमिंग देखिए, मोदी जी की हर चीज अगर आप बात करेंगे तो टाइमिंग का उसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। और कर्पूरी जी के विषय में देखिए, हर राजनीतिक पार्टी, हर राजनेता बोलते बहुत है, लेकिन कर्पूरी ठाकुर केवल एक बिहार के मुख्यमंत्री या राजनेता या जननायक नहीं थे, बल्कि कर्पूरी ठाकुर एक विचार हैं। उन विचारों को कितना आत्मसात किया है यहाँ के नेताओं ने, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। क्योंकि कर्पूरी जी के जीवन पर अगर आप नजर डालेंगे तो वो एक ऐसे मुख्यमंत्री रहे जो जिनका विरोध congress पार्टी से रहा, आजीवन उन्होंने congress का विरोध किया। अभी सोचना होगा क्योंकि उन्हीं की उंगली पकड़ के लालू यादव और नीतीश कुमार ने राजनीति की शुरुआत की है, और ऐसे में अब एक बार फिर से congress गठबंधन के साथ जाना, फिर कर्पूरी जी को कहते हैं हम श्रद्धांजलि भी दे रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आपस में कंट्राडिक्ट कर रही है बातें उनकी। दूसरा सवाल ये कि कर्पूरी जी ने जिन आदर्शों को, जिन मूल्यों को राजनीति में रखा, उनको कहीं ना कहीं अपने आप में राजनेता को सोचना होगा कि क्या कर्पूरी जी को हम सच्ची श्रद्धांजलि दे पा रहे हैं। वो व्यक्ति जब मुख्यमंत्री के का रहते हुए भी एक घर तक आज तक नहीं बन पाया, कर्पूरी जी का कोई घर नहीं हुआ, आप पता कर लीजिए। और भागलपुर की बात करें तो भागलपुर से एक गहरा लगाव रहा है कर्पूरी ठाकुर का, जहां तक मुझे याद है, क्योंकि स्वतंत्रता आंदोलन की बात करें तो लगभग 26 महीने तक इसी भागलपुर के सेंट्रल जेल में वो रहे हैं कैद, तो यहाँ से भी लगाव रहा भागलपुर से उनका। कर्पूरी जी के विचारों को आत्मसात करने की आवश्यकता है और bjp ने बड़ा, क्योंकि लालू जी के पास तो मौका था जब वो केंद्र सरकार में मंत्री थे, वहां तब वो दिला सकते थे वहां, लेकिन तब तो नहीं मिला, अभी दे दिया। तो नरेंद्र मोदी ने जो मास्टर स्ट्रोक खेला है बिहार को लेकर, और जो अभी जातिगत जनगणना की बात कर रहे थे, जातिगत गणना जो अभी हुई है कुछ दिन पहले बिहार में, तो बावन फीसदी वोट जो है ओबीसी और बीसी का है। तो उस बावन फीसदी वोट को टारगेट करने के लिए नरेंद्र मोदी का एक बहुत बड़ा कदम है और बहुत सधा हुआ कदम है। और आप देखेंगे कि इस कदम से नीतीश कुमार ने दो ट्वीट किया, पहले उन्होंने बधाई दी जिसमें मोदी जी का नाम नहीं था, फिर उन्होंने उस ट्वीट को डिलीट कर दिया एक्स पर, और उसके बाद फिर दूसरे ट्वीट में उन्होंने नरेंद्र मोदी को इसके लिए बधाई दी। कर्पूरी ठाकुर के परिवार ने भी कहा है कि नरेंद्र मोदी का बहुत आभार जताया है। तो मोदी हर कुछ जो है, जो इसका श्रेय है, वो लेकर अभी जाते दिख रहे हैं, एज है। कुछ कुछ झलक देखिए, चूंकि जो बात कर्पूरी ठाकुर ने अपने जीवन काल में की है, मुख्यमंत्री बनते उन्होंने मैट्रिक तक की पढ़ाई जो है वो निःशुल्क कर दी थी, फ्री में, मुफ्त में पढ़ाई, ये उन्होंने एक बहुत बड़ा किया था। साथ ही आरक्षण की शुरुआत उन्होंने करी थी, वहां से ओबीसी को आरक्षण मिलेगा अपने मुख्यमंत्री काल में। उसके अलावा फॉरवर्ड में अगड़ी जाति के पिछड़ी महिलाएं जो हैं उसको लेकर के और अगड़ी जाति को भी आरक्षण मिले, इसको लेकर के उन्होंने बढ़िया काम किया वहां पर। तो कर्पूरी ठाकुर ऐसा नहीं कि केवल आप ओबीसी के लिए ही, सबके लिए उन्होंने सोचा है। और वो एक ऐसे राजनेता रहे जो मैंने पहले कहा कि बार बार एक विचार हैं और उन विचारों को आत्मसात करना होगा अभी के राजनेताओं को। अभी आप एक साधारण ग्राम प्रधान बन जाते हैं, मुखिया बन जाते हैं, तो बड़ी बड़ी गाड़ियां और बड़े बड़े महल और अट्टालिकाएं उनकी बन जा रही हैं। लेकिन कर्पूरी ठाकुर की राजनीति पर आप कहते हैं कि उनके नाम पर राजनीति करते हैं और आप कर्पूरी जी के आदर्शों को ही नहीं मानते हैं। तो ये एक बड़ा सवाल है। और राजनीति में नीतीश कुमार ने देखिए कुछ हद तक, आप नीतीश के विषय में जितनी बातें कह लें, नीतीश को, नीतीश की जितनी आलोचना करनी हो आप कर सकते हैं, लेकिन नीतीश जी ने कुछ हद तक जरूर कर्पूरी जी के आदर्शों पर चलने का प्रयास किया है। उसके बहुत सारे फैसले ऐसे हैं जिसको अगर हम गिना सकते, समय भी चूंकि बहुत उतना नहीं है, नहीं तो नीतीश जी ने कुछ कुछ उनके आदर्शों पर चलने का प्रयास किया है। कई फैसले उन्होंने अपने मुख्यमंत्री काल में ऐसे लिए हैं जो कर्पूरी ठाकुर के उससे प्रेरित होकर, कहा जा सकता है कि उनसे प्रेरित होकर के लिए। लालू यादव भी उसी स्कूल के स्टूडेंट हैं, उन्हीं की उंगली पकड़ के राजनीति की शुरुआत करी, लेकिन लालू यादव ने वो ऐसा कुछ नहीं किया, क्योंकि लालू जी के जितने तरह के घोटालों में नाम है लालू जी का, उनके बेटे तेजस्वी जी का जो अभी मुख्यमंत्री हैं, तो बहुत सारे स्कैंडल में उनका नाम आ रहा है। लेकिन उसके बावजूद आप देखिए नीतीश जी का नाम ऐसे किसी भ्रष्टाचार में नहीं आ रहा है। और जो उनके कुछ फैसले हुए हैं, आप कर्पूरी जी के फैसलों को देखेंगे, मुफ्त में पढ़ाई, यहाँ बालिका साइकिल पोशाक योजना, बालिका इसको साइकिल से स्कूल भेजना, ये कुछ बड़ा परिवर्तन तो नीतीश जी में कुछ ना कुछ जरूर उनके पद चिन्हों पर लगा ऐसा कि वो चले हैं। लेकिन ये मास्टर स्ट्रोक बीजेपी को एज मिलता दिख रहा।
मास्टर स्ट्रोक बीजेपी को एज मिलता दिख रहा है। काफी दिनों से सक्रिय हैं पत्रकारिता में, हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार श्यामानंद सिंह जी हैं। क्या लगता है कि नीतीश जी धन्यवाद बोल रहे हैं मोदी जी को, कुछ बदलाव बिहार की राजनीति में आएगा इस कदम के बाद?
देखिए, प्रधानमंत्री ने जो रामलला को लाया, प्रधानमंत्री जो आज कर्पूरी ठाकुर को जो रत्न दिलाया, सम्मान रत्न जो दिलाया, तो कहीं न कहीं इस चीज़ का जो सम्मान दिलाने के लिए बहुत सारे जो नेता, चाहे वो लालू यादव हो, नीतीश कुमार हो, बहुत दिनों से ऐसा कोशिश हो रहा था, आवाज़ उठा रहे थे, मगर इस चीज़ को आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ऐसा कर दिखाया। तो कहीं न कहीं जो नीतीश कुमार चाह रहे हैं उनके विचार से प्रधानमंत्री का विचार मिल रहा है। तो कहीं न कहीं हो सकता है कि ये अंदरूनी है, आज हो कल हो, नीतीश कुमार जा भी सकते हैं।
भाजपा में, एनडीए में
हाँ, मगर हाँ, जी जी, मगर प्रधानमंत्री जिस तरह से भाजपा के एक तरफ पे कहना है कि नीतीश कुमार को एनडीए में नहीं लिया जाएगा, मगर ये राजनीतिक है, कभी भी जा सकते हैं।
विचार मिलने शुरू हो गए, बदलाव आएगा, बिहार की राजनीति
हाँ, विचार मिलने शुरू हो गए, बदलाव श्योर आएगा। और ये आज जो हुआ है, रत्न मिला है इनको, इसके लेकर के दो चार दिन में बहुत बड़ी बदलाव होने वाली है।
बड़ा बदलाव होने वाला है। तो बिहार के जननायक कर्पूरी ठाकुर जी को मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित करने की घोषणा की गई है और इसके बाद जब नीतीश कुमार ने नरेंद्र मोदी को ट्वीट करके धन्यवाद दिया तो पत्रकारों का ये मानना है कि इसके बाद बिहार समेत देश भर की राजनीति में बड़ा बदलाव आने की संभावना है और नरेंद्र मोदी का लोकसभा चुनाव से पहले यह मास्टर स्ट्रोक भी साबित होगा। भागलपुर से टीवी नाइन के लिए मैं शिवम।